नमस्ते, कैसे हैं आप सब लोग? आज का टॉपिक है Blind Love. मैंने तो उससे Blind Love किया था। अगर आप ये वीडियो की ये वाली लाइन देख करके यहाँ आए हो तो पक्का था वाली कैटेगरी में हो, है ना? यानी कि फर्स्ट टेंस Blind Love आपने किया था, ठीक है। आप ब्लाइंड हो नहीं ना? फिर कैसे हो गया Blind Love? देखा नहीं था उस इंसान को? देखा था? सोशल मीडिया हो या रियल लाइफ हो, कहीं पर भी देखा था? फिर क्यों बोलते हो यार Blind Love? मैं ऐसी किसी चीज पर विश्वास नहीं करती, क्योंकि मुझे पता है ये ज्यादातर Blind Love वाले केस ही था वाली कैटेगरी में जाते हैं, क्योंकि वो Blind Love था। आपने Blind Love क्यों किया? दिमाग खोलो, कुछ नहीं होता Blind Love, ठीक है? ट्रू लव होता है इमोशंस को वो भी जानना पहचाना। और आज की स्थिति तो ऐसी है, आपको किसी को रियल में अच्छे से जानना पहचानना समझना, उसके परिवार को समझना, उसकी अपब्रिंगिंग को समझना, ये बहुत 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 ज़्यादा ज़रूरी है। ये आंख पे बट्टी बांध करके किसी के खूबसूरत होने पे, किसी के हैंडसम होने पे, किसी के पैसे कमाने पे, किसी की नौकरी पे मत जाना भाई, जिंदगी बर्बाद हो जाती है ऐसे Blind Love के चक्कर में। कुछ नहीं होता Blind Love, सीरियसली कुछ नहीं होता। अगर ऐसे किसी भी प्यार के झांसे में पड़े हुए हो ना, या पड़े हुए थे ना, तो देख लो आपकी जिंदगी क्या हो गई है। सिर्फ और सिर्फ नेगेटिविटी भर जाती है, क्योंकि प्यार एक इमोशन है और वहां पर जो नेत्र खुलते हैं, वहां जो आभास होता है, लव जो चीज देख सकता है, Blind Love उस हर चीज को छुपा देता है, हर उस चीज को छुपा देता है। अगर आप ये आज के जमाने वाले और वो बॉलीवुड और कोई भी वुड वाले के स्टाइल से अगर आप Blind Love वाली कैटेगरी में पड़े हुए हो और आज भी पड़े हुए हो, रो रहे हो, तड़प रहे हो, दुखी हो रहे हो, मैं कहूंगी आंखें खोलो, चक्षु खोलो, दिमाग खोलो, अपने सेंसेस खोलो, अपने इमोशंस को समझो, उस रिलेशनशिप को समझो, सामने वाले इंसान किस तरीके से पल बढ़ करके बड़ा हुआ है, बड़ी हुई है, उसकी विचारधाराएं क्या हैं, वो कैसे सोचता है, वो कैसे सोचते हैं, वो कैसे आपको मैनिपुलेट करता है, नहीं करता है, उसका आपको ले करके रवैया कैसा है, इतना तो देखना बहुत जरूरी है आपके Blind Love में भी। क्योंकि अगर आपका लव इस लेवल पे ब्लाइंड है कि ये सब भी आपको नहीं दिख रहा कि सामने वाला आपको मैनिपुलेट करता है, सामने वाला आपके साथ गलत करता है, सामने वाला आपको किसी भी ती-, चीज के लिए किसी भी तरीके से पटा पुटू करके गलत काम आपके लिए कर लेता है, आपके साथ गलत काम कर लेता है, सामने वाला इंसान लड़का हो चाहे लड़की हो, आपके साथ गलत करता है और आप रोते धोते रहते हो ये बोल के कि मैंने तो Blind Love किया था। किसने कहा था? कौन बोल रहा है? मैं तो आपको सीधा एकदम दिल से बोल रही हूँ, मत करना Blind Love. कुछ नहीं होता Blind Love, कुछ भी नहीं होता। और आज के समय को देखते हुए तो होता ही नहीं है Blind Love, कुछ भी नहीं होता है।
ठीक है? तो जो रियल लव होगा वो फीलिंग्स के थ्रू आपको बता देगा कि यस, ये एकदम बढ़िया वाला और जेन्युइन रिश्ता है, यहाँ पर कोई मैनिपुलेशन नहीं है, यहाँ पर कोई किसी को इस्तेमाल करने का कोई तरीका नहीं है, यहाँ पर कोई किसी को नोच खाने के लिए किसी भी रूप में बैठने के लिए यहाँ पर रेडी नहीं है, यहाँ पर वो वाला कोई भी रिश्ता नहीं है जो कि बिजनेस जैसा हो। ये एक ब्यूटीफुल रिलेशनशिप है जो एक दूसरे से अनकंडीशनल लव से जुड़ा हुआ है और वो ब्लाइंड हो ही नहीं सकता। ट्रू लव, रियल लव कभी भी आपको ऑब्सेशन के लिमिट तक लेके नहीं जाएगा, आपको डिप्रेस नहीं करेगा, आपको परेशान नहीं करेगा, आपको इतना ज्यादा नेगेटिव इंसान नहीं बना देगा। आप रात दिन उसी के सामने अपने आंसू नहीं पोंछते रहोगे, वो ऐसा कोई चीज ही नहीं आने देगा आपके सामने कि आप अपने आंसू पोंछें। ऐसे Blind Love को बोलो, मैंने आंख में पट्टी बांधी थी, ले भैया आंख खुल गई, टाटा बाय बाय, निकल लो, भाग जाओ यहाँ से। और ऐसे में ज्यादातर आपने जिससे भी Blind Love किया होता है ना, वो आपके दरवाजे के उस तरफ से कुंडी लगा के भाग चुका होता है। तो अब ऐसे में ना आपके Blind Love को आंखें खोलने के बाद में ना कुंडी अंदर से भी मार देनी चाहिए और उसको ये एहसास करवा देना चाहिए, भाई साहब सुन, बहन जी सुन, कुंडी दोनों दरवा-, दरवाजे में ना दोनों तरफ होती है, उधर भी होती है तो इधर भी होती है, तूने लगाई ना वहां से, अभी देख। मत करो। ये आपकी जिंदगी के साथ एक खिलवाड़ होता है। आप ऑब्सेस्ड होते जाते हो, आप एक अट्रैक्शन को, किसी की कुछ चिकनी चुपड़ी मीठी मीठी बातों को, किसी ने आपको किसी भी बात से किसी भी चीज से ग्रिप में कर लिया है। आज की डेट में तो ऐसा भी हो गया है कि हम किसी से प्यार करते हैं और वो इग्नोर कर रहा है ना हमें, तो हम पगला जाएंगे, हम एकदम बेवकूफ की जैसी हरकतें करने शुरू करेंगे, हम डिप्रेशन में चले जाएंगे, हम दुखी हो जाएंगे, हम ऐसे हो जाएंगे। अगर आपको सीरियसली ये लगता है ना कि ये प्यार है और ये है Blind Love, मैं कहती हूँ आंखें खोल करके ना अपनी जिंदगी बचा लो, क्योंकि आपकी जिंदगी सिर्फ आपकी नहीं होती है, आपके पेरेंट्स भी उसके साथ जुड़े होते हैं, आपको बहुत सारे समाज के लोग भी आपके साथ जुड़े होते हैं, आपके दोस्त यार बहुत सारे लोग आपके साथ में जुड़े होते हैं। आपकी वजह से सोसाइटी को एक गलत मैसेज भी जा रहा होता है, just because of your stupid Blind Love वाला थ्योरी, वो कुछ है ही नहीं। इसलिए लड़कों और लड़कियों, ये Blind Love का चक्कर खत्म करो, आंखें खोलो, दिमाग खोलो, इमोशंस की एक एक धारा को खोलो, अच्छे से समझो, चीजों को समझो, आंखें खोल कर के चीजों को समझो और अब डिसाइड करो कि हाँ यहाँ प्यार पनपेगा तो उस लेवल तक मुझे समझ में आएगा जहां तक समझ भी खत्म हो जाती है। इसलिए जो प्यार होता है ना वो इस लेवल पर आपकी आंखें खोल देता है ना कि आपको समझ में आता है कि यहाँ कोई पेन नहीं है, यहाँ कोई दर्द नहीं है, यहाँ कोई रोना धोना नहीं है, यहाँ कोई किसी के पीछे नहीं भागता, यहाँ कोई किसी को इग्नोर नहीं करता, यहाँ सिर्फ और सिर्फ अनकंडीशनल लव है। सामने वाला या सामने वाली आपके लिए खड़ा रहेगा अगर ये आंखों से खुला हुआ प्यार है।
दिमाग से खुला हुआ प्यार है, इमोशंस के द्वारा खुला हुआ प्यार है। लेकिन ये आपकी चक्षुओं पर बंधी हुई है एक लोहे की पट्टी। क्यों बनाया आपने वो इंसान अपने आप को? थोड़े से इमोशंस की वजह से, थोड़े से अट्रैक्शन की वजह से, थोड़ी सी किसी की चुकनी चुपड़ी बातों की वजह से। अरे पट्टी खोलो, हटाओ सब कुछ और अब देखो नई दुनिया। दुनिया में लोग हैं, लड़के हैं, लड़कियाँ हैं जो रियल में प्यार करते हैं, जिनका प्यार अनकंडीशनल होता है और प्यार होता है। ऐसे लोग हैं। आज लोग प्यार पाने के लिए ही तरस रहे हैं, तड़प रहे हैं, लेकिन हम Blind Love के चक्कर में कुछ भी किया जा रहे हैं। किसी भी इंसान को अपना फायदा उठाने के लिए बस, हाँ हमें कुछ प्यार है, हाँ मेरे बॉयफ्रेंड ने तो ऐसे बोल दिया लेकिन वो मुझसे प्यार करता है, हाँ मेरी गर्लफ्रेंड ने तो मुझे ऐसा बोल दिया लेकिन वो मुझसे प्यार करती। क्या है, क्या है? आपका बॉयफ्रेंड, आपकी गर्लफ्रेंड अगर आप ब्लाइंड नहीं है तो आपकी इज्जत की धज्जियाँ नहीं उड़ा सकता, आपकी लाइफ के अंदर इतने सारे छेद नहीं कर सकता कि आपको समझ में ना आए कि भैया जिंदगी रह गई है या सब्जी धोने वाली छन्नी रह गई है। क्या उदाहरण दिया मैंने, लेकिन समझ जाओ आप क्यों कर रहे हो। मत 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 इस चक्कर में पड़ना है। कुछ नहीं होता ये Blind Love Blind Love, बकवास है, एकदम बकवास। ट्रू लव होता है, अनकंडीशनल लव होता है, लेकिन वो भी तब होता है जब आपकी आंख, नाक, इंद्रियां सब कुछ खुली हुई हो और आपको समझ में आ रहा हो कि यस, आप सेंस कर सकते हो, आप फील कर सकते हो। और ये वो वाली फीलिंग नहीं होती, हाय मेरे बाबू ने आई लव यू बोला, हाय उसका आई लव यू मैंने फील किया। मुझे ऐसे भी लोग आते हैं ना जो मुझे इस तरीके के कॉल्स पर बताते हैं, उसके आई लव यू में मुझे फील हो रहा था। भाई मम्मी के आई लव यू में कभी ऐसा फील होता है? पापा के आई लव यू में कभी ऐसा फील होता है? नहीं होता ना, तो वो आई लव यू ही नकली था। कम ऑन, मैंने इसी चीज को बोला कि खोल दो दरवाजे, तब जाकर के आपको रियलिटी समझ में आएगी। और वो जो रियल वाला आ जाएगा ना आपके पास में, तो आपको समझ में आ जाएगा कि यहाँ कोई दर्द नहीं है, यहाँ कोई भागा भागी नहीं है, यहाँ कोई इग्नोरेंस नहीं है, यहाँ कोई हेट नहीं है, यहाँ मुझे बदलने की एक्चुअली कोई ज़रूरत ही नहीं है, बल्कि सामने वाला मेरे बेस्ट वर्जन को निकालने के लिए तैयार खड़ा हुआ है, सामने वाला एनी हाउ एनी टाइम मुझे अपनाने के लिए तैयार खड़ा हुआ है। यहाँ पर कोई मम्मी पापा नहीं है, यहाँ कोई कास्ट नहीं है, यहाँ कोई इशू ही नहीं है। मैं इस प्यार की बात कर रही हूँ जहाँ लास्ट में एक्सक्यूज आता, मम्मी नहीं मानेगी, पापा नहीं मानेंगे, हमारी कास्ट कुंडली नहीं मैच कर रही। हाँ छोड़ो यार, हटाओ, जिंदगी बर्बाद मत करो अपनी ऐसे चक्करों में, ठीक है? बी केयरफुल, अपना अपना रखिए ख्याल, अपने आप से कीजिए ढेर सारा प्यार, खोल लीजिए अपनी आंखें। आई लव यू ऑल, ताकि आप अट्रैक्ट करें ढेर सारा प्यार, इसलिए कीजिए खुद से ढेर सारा प्यार। Love you, Tata.